सबस्क्राइब करें नॉलेज ओफ मेडिसिन चैनल को और बेल आइकन को जुरूर प्रेस करें दवाओ के बारे में लेटेस्ट नॉटिफिकेशन पाने के लिए तो हेलो फ्रेंस नमस्ते कैसे आप सब आई होप बहुत अच्छे होंगे आप लोग मैं भी अच्छा हूं तो फ सब्जेक्ट सोता है जो प्रोग्राम होता है अगर हम इसकी डियुरेक्षिन की बात करें तो यहां आपकर टो ऊडियार्स का प्रोग्राम होता है जो की यह परीकल है आपको एक सक्सेशफूल क्याधर मैंने में काफी ज्यादा मजिद करता है कॉर्स आपकर क्यों detto के प्र तो मेरा नाम किशन हुगा और मैं अभी न्यू देली में रह रहा हूं और आयम पर्शिवरिंग ओटी टेगनीशियन इन टेक महिंद्रा स्मार्ट एकेडमी फॉर हेल्थ क्यार तो अगर हम इसमें बात करते हैं फ्रेंड्स सब्जेक्ट्स की तो सबसे सपहले तो आपको इनाटमी के बारे में पढ़ना परता है आपको हम आगे आपको डिफाइन करेंगे मताब इतना समझाए आपको इसमें एप्लस उसके फिजियोलोजी के बारे में भी पडना पड़ता आपको हम प्लसुर्ण जो को आगे डिफाइन करेंगे प्लसुर्ण समझेंगे और जो आपका इसका नेक्ट सलेबस होता है उसके बाद आपको इसमें पढ़ना पड़ाता है आपको सॉफ्ट है जब कि जिसके अंदर आपको बात कैसे करनी है लोगों से बयभार कैसे करनी है नेचर कैसा होना चीए तो काफी अच्छा इंट्रेस्टिंग टॉपिक यह भी है आपका अगर आपको बात करें तो इसमें आपको इंग्लीश कि इंग्लीश भी आपका काफी अच्छा important लगता है ओटी टेक्निसिन के अंदर देन जो नेक्ट स्लेवर्स होता है आपका तो इसलिए आप वाइटी के बारे में जानना बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट होता है अगर हम हम इनाटमी एंड फीजियोलोजी की बात करें तो यह आपका टोटल स्लेवर्स का अगर हम इसे सकतर परसेंट भी कहें तो कम हो सकता है सब्तर परसेंट आपका टोटल ईूमन इनाटमी एण फेजियोलोजी राखता है इस तीनों में आप टीज परसेंट को डिवाइट कर सकते हैं मतलब आप सोपर्सेंट के स्लेवर्स में पूरा सेवेंटी परसेंट आपका यह रखता है तो देर ना करते हुए फ्रेंट्स हम जटा जट जट जान लेते हैं कि आपको क्या-क्या पढ़ना पड़ता है इसके इंदर हम सिर्फ और सिर्फ यूमन इनाट्मी और फिजियोलोजी के बारे में चर्शा करेंगे किसके अंदर आपको कितना स्लेवस कवर्ड करना पड़ता ह है दें अगर हम इस में भात करेंगे में तो आपका टोटल वॉल्उम होता है आगे पड़े नंबर ओगयुव और इसमें आपका तीन वॉल्यूम के इंदर अगर हम इसको एसा ग्राप तरह समझते हैं तो पहला होग आपका वॉलिम वंस ने教 वॉलिम बढ़ेंट तो यह आपके तीन वॉल्यूम हो गया जो आपको कवर करने परेंगे human anatomy and physiology पर के अंदर major part आपका यह यह लिए दिन आपको volumes के अंदर भी अगर हम इस वॉल्यूम फ़र्ष्ट वॉल्यूम में बात करते हैं तो फ्रॉ्स्ट वॉल्यूम में आपका सबसे पहले आता है आते हैं कि फॉस्ट के अंदर चार मॉडिएल्स आते हैं इसमें आपको एक से चार तक एक मॉडिएल बना होता है इसके अंदर आपको चैप्टर्स बने होते हैं पार्टी कूलर तो एक से चार के मॉडूल्स हो गए अपको टोटल मतलब इसमें टोटल नमबर घर आपको आपको फाइव होगा इसमें आपको फाइव मॉडूल कवर करने पड़ते हैं यह आपका कहा से का हो गया 5 से 9 अगर नेक्स्ट थाड की बात करते हैं तो इसमें आपके टोटल 7 मॉडूल्स आपको कवर्ट करने पड़ते हैं इसमें आपका 10 से कितने हो गए 16 मॉडूल्स अगया तो इतने मोडुल सापको क्या करने है इसके अंदर आपके चेप्टर से तो हम पार्टिकुलर अगर हम वॉल्म से स्टार्ट करते हैं ठीक है तो लेट विए स्टार्ट वॉल्म वॉन के अंदर है जो फौर मोडुल से बने हुए है कि इसके अंदर आपको कितने चेप्टर्स होते हैं थी फर्स्ट मॉड्यूल में आपका क्या होता है जिन अगर हम फॉस्ट मॉड्यूल के बात करते हैं इसके अंदर मॉड्यूल फर्स्ट में जो आपको सीखना पड़ेगा दोस्तों जो आपको पढ़ाया जाता है इसके अंदर आपको जेनरल चीजें बढ़ाई जाती है जेनरल चीजों को कराम आपको डिफाइन करते हैं तो आप इसको समझ सकते हैं लाइक कर फंक्शन्स क्या होते हैं ओटी टेक्सिंशन के अधर बात करते हैं तो इसमें आपको जेनरल चीजें में आपको यह भी मेंटेन कैसे करना है ओटी को वहां पे हेल्दी इन्वार्मेंट शिक्योर इन्वार्मेंट कैसे रखना है मतलब हाओ टू मेंटेन सुरक्षीत एल्ड वर्किंग इन्वार्मेंट लब सुरक्षीत इन्वार्मेंट कैसे रखना है ओटी के अंदर जो ओटी लेव हैं इन ओटी इसके अंदर जो आपको कवर किया जाता है पेसेंट के कुछ लीगल इथिक्स होते हैं या फिर उसके जो लीगल राइट्स है तो उसके बारे में मतलब हम इसको लिखते हैं तो लीगल राइट्स अगे लीगल राइट्स हैं क्या उसके इथिक्स है इन चुजों के बारे में हमको मौडुल 1 के पढ़ना पढ़ता है यह आपका जेनरल चीजह है तो दिदेन अग्वम आते हैं मौडूल टूब कि आपको मॉडूल्टी में कौन कौन से स्लेवस आपको कौवर करने परते हैं तो मॉडूल्टी में तू में अगर आप बात करेंगे तो इसमें आपको पढ़ना पर जाता है मेटिकल टर्मिनॉलोजी मतलब मेटिकल टर्म्स के बारे में आपको इसमें और कवर करना पर जाता है कि होस्पीटल के क्या क्या फंक्सन्स होते हैं अगर नेक्स्ट बात करेंगे इसमें तो कि देन मॉडूल के अंदर जो इसमें आपको पढ़ाया जाता है अगर हम मॉडूल के बात करते हैं तो इसको अंदर अगर आपको हेल्थ केर को इंट्रोड्यूश किया जाता है जिन में आपको महस्पून चीज़ा पढ़नी पर जाती है मेडिकल टर्मिनोलोगी के बारे में इसके बाद आपको फंक्सन्स ओफ हॉस्पीटल के बारे में हो सकता है आपको इजले समझ में आड़े इसलिए मैं तेजी से कर रहा हूं तो रहा है अगर सिच्वेशन आता है तो इसको कैसे हैंडल करना है इमर्जेंसी में क्या रिस्पॉंड करना है तो यह चीज़ा आपको मॉडूल ट्यूव के अंदर कावर करने को मिलता है अ जिन अगर हम मॉडूल थ्री में जाते हैं अ जा इस अधियरी लिखता हूं सीथा ठीक है आप लोगों हो समझी रहे होंगे इसके अंदर आपको जो में का इनाटमी यहां से आपको शुरुवात हो जाता है कि इसके अंदर जो जो चीजे आपको पढ़नी पढ़ती है आपको human anatomy का पुरा overview पढ़ना पढ़ता है कि पुरा overview पढ़ना पढ़ता है देन उसमें आपको बहुत सारे चीजे अटाइच हो जाती है जैसे हेड नेक कि देन उसके बाद आपको basic terminology होती है मतलब basic terms क्या-क्या होते हैं कि basic terminology के बारे में आपको पढ़ना पढ़ता है अनलब इन एनाटमी क्या-क्या है उसके बाद आपको abdomen कि मतलब आपका abdomen stomach आप जिसको बोल सकते हो पेट के muscles के बारे में हमें पढ़ना पढ़ता है इसके बारे में पढ़ना पढ़ता है इसके बारे में आपको पूरा पढ़ना पढ़ता है इसके बाद इसमें और भी काफी सारे चीज़ा आ जाती है मतलब structure level क्या-क्या है human body के तो यह सारे चीज़ा आपको कभर होती है देन अगर हम module 4 के बात करते हैं तो module 4 में आपका physiology के बारे में पढ़ना पढ़ता है आगे हम बाते करेंगे anatomy क्या है human anatomy क्या है हर एक topics को पर हम प्रोपर सीखने वाले हैं और physiology आपका module 4 में आता है देन इसमें आप सीखेंगे human physiology के बारे में उसका जो सिस्टम से वह कैसे काम करता है पुरा ओबर विव इसके बाद वहीं बेसिक टर्मिनोल लॉजी कि बेसिक टर्मिनोल लॉजी जो लॉजी देन उसके बाद कार्डियो वस्कुलर सिस्टम जिसमें हम proper अपने हाट के बारे में समझेंगे इसके फंक्शन से स्ट्रक्चर्स हर एक चीज़ के बारे में पुरा कार्डियो वसोल बाते करेंगे बस एसको ऐसे समझ रहे हैं देनिस में आपका कॉपर हो जाता है रिस्पारेटरी सिस्टम इसमें नेफ्ट आपका ब्लॉड नर्वस सिस्टम इसके बाद सेल आपने तेंथ और त्वेल्थ लेवल पर वहां पर एक बार रिवाइज होने का मुख्का मिलता है इसके बाद आपका आजाता है गैस्ट्रो इंटेस्ट्राइनल सिस्टम तो इन चीजों के भारे में इसमें आपको पढ़ना पड़ता है बॉड़ी फ्लोट्स तो यह सारे टॉपिक्स आपको लॉड्यूल फॉर के अंदर कवर करना परता है जिनने आप एक वार ओवर्वर्व जैख सकते हैं कि जो टोटल नंबर औफ तीन वॉल्यूम होते हैं वॉल्यूम वन टू थ्री वॉल्यूम वन के अंदर आपको चार मॉड्यूल है पहले मॉड्यूल की बात करते हैं तो इसमें आपको चैन्रल चीज़्या सिखने क coalition मॉड्यूल में आपको को इंट्रोडक्शन टू हेल्थ केर को इंट्रोड्यूश किया जाता है देन अगर मॉडूल थरी की बात करते हैं इसमें आपको यहां से एनाटमी आपको प्रोपर स्टार्ट हो जाता है दिन इसमें आप एनाटमी के बारे में सीखेंगे हेड एने के बारे में बेसिक टर्मि म pre-s turbines हैं सकते हैं से इस प्रोपर संगे मसल्स के बारे में एक इसकलेटन के बारे में दियो England आपका मॉड्युल 4 में आता है बेन सिम जो जो आप अनामी में सेक रहे हैं मॉड्युल 3 में में 17 मैं उसी घुलॉसी आप यहां पर सिखें है और वोल्यूम और इन बोड़न होता है बोल्यूमां के अंदर आपको इतने से स्लिव चाइवाइब करने पढ़ते हैं अगर हम इसको तरीवन काउंट करते होते हैं थे आपको इतने चैपटर और करने परते हैं अब हम आते हैं दोस्तों वॉल्यूम टू के अंदर जो हमने आपको बताया था कितने होते हैं फाइव मॉडूल्स होते हैं तो इसमें आपको कितने मॉडूल्स हो गया है यह में लिखता हूं आप समझ जाएंगे हो कि नेट बॉल्यूम ट्यू का कFL करते हैं दोस्तों वीडियू लंबा और उसकता है इसलिए हमने पहले लिख लिए हैं इसमें आपको पैथोलोजी पर चीज के बारे में जानना पड़ेगा आगे हम पैथलोजी एनाटमी फीजियोजी हर एक चीज के बारे में प्रोपर सीखेंगे इसमें आपको जेनरल पितोर पैथलोजी ओवर्वर्वी इसका मिलता है दिन उसके बाद बेसिक टरम्स क्या-क्या यूज होते हैं इंजूरी को डाइग्नोस करना है इसके अंदर वह सेखते हैं देन आपका मोडूल 6 में आप आते हूं तो इसमें भी आपका वही जेनरल फार्मा जी एनु जेनरल फार्मकोलोजी अब यहां पर फार्मा सब समझ गया हूं कि इसमें जो भी चीज आपका कवर होगा सारा का सारा फार्मा से रिलेटे रोगा मतलब रिलेटे टो ड्रक्स देनिसी में वही इसका होबर भी सम्झेंगे आप क्या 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 बेसिक टर्म सोती है यह तो यह सारी चीज आपको कि सिखने को मिलेगा देना आफ्टर ड्रक्स के बारे में अब यह सारी चीज आपको मॉडूल शिक्स में मिलेगा देन अगर आप मॉडूल सेवन के अंदर हम जाते हैं इसमें आपको जेनरल सर्जरी शिखने का मौका मिलता है जेनरल सर्जरी दिन इसके अंदर भी वही सेम चीज आपको इसका अबर्वीव सर्जरी क्या है नहीं है फिर वही बेसिक टार्म्स को उसके बाद फंडामेंटल कौन-कौन से तो यह सारी चीज आपको सीखने को मिलता है जेनरल सर्जरी मॉडूल सेवन के अंदर इन अगर हम मॉडूल सेवन हो गया तो अगर एट की बात करते हैं तो इसके अंदर को एनसथिशिया के बारे में दुर्द भैंसे जाइब को आप आप ऐसे समझ सकते हैं कि यह और मैं लिख रहा हम यह सब आपए एक चिप्टर होगा एक मॉडूल के अंदर जिसमें अपको आपका इनस्थिस्या का ओवर्व्यू कि यह क्या है नहीं है कैसे काम करता है इसके फंडामेंटल्स देन उसके बाद आपका अनेस्थेशिया के जो एजेंट्स होते हैं मतलब जिसको हम एनेस्थेटिक एजेंट्स बोलते हैं उसके बारे में तो यह तिन चार चाहिए आपको एनेस्थेशिया के अंदर प्रोपर सिखना पड़ता है इसमें आपको अभी सिख्षाए जाता है इ कि सर्ज टॉपिक्स आपके कभर होते हम निन Mortux के अंदर pipe मैं आपको इसमें जो सीखने को मिलता है इसमें अपको प्किदट्रिक केसी आश्केत। सिट्यट्रिक मतलब सब्करण के बाद रहे है सेइम इसके फंड़ामेंटाल्स तसके बाद बंद मुन नंदल और मिन्द्र पूछायर नहीं सप disciट एलए अपले मेंटसरीयक फंड़ामेंटल्स होगाए तो यह आप यह और उसके बाद अगर हम जानेंगे तो फार्मा के बादे में हो गया इन सारे चीजों के बारे में आपको प्रेट्टी के फर्मा फंडामेंटल्स के बारे में आपको सिखाया जाता है मोदूल लाइन के लिए यहार पे आपका टोटल अगर हम बात करेंगे तो मॉल्यूम टू इंड हो जाता है और इसके अंदर आप सब्सक्राइब करते हैं तो तीन तीन छे तीन नो तीन बारह तीन पंद्रह दो सत्तरह मतलब वही तक्रिवन आप अप्रॉक्स लेके चल सकते हैं वीश चैप्टर्स सब्सक्राइब करने परते हैं वॉल्यूम डू के अदर जैसे वॉल्यूम तीन को अगर हम ख़िम समझते हैं तो यह अपका 10 से स्टार्ट होता है तो जो मॉडूल होता है इसके अनदर आपको मिसलिनेस के बारे में पढ़ना परता है जिसमें IT के प्रिंसपल्स क्या क्या है होस्पिटल में कैसे यूज होते हैं हर एक चीज उसका बाद क्वालिटी इंप्रूब्मेंट रेडियेशन से खुद को सेफ्ट कैसे रखना है जो रेडियेशन निकलता है ओटी से कई बार तो पेसेंट्स के सेफ्टी ओटी के अंदर क लीवाशो जाना बमिलती है देन ये सफट्राइटा के अंदर जिसमें मतलब प्रेशन से पहले का किर अपरेसन से भात का किर यमना बस सोर्य चैसको अगर हम लिखते हैं तो पहले इससमय हों बाद में क्या-क्याक्यर होती है देनुचनiva आता है आपका equipment के है तो equipment के साब समझ गया होंगे कि क्योप्मेंट करना है इसके अंदर कैसे करना सर्जीकल इस्टुमेंट्स का सूचर्स का OTT टेवल्स का लाइट्स का लैप्रोस्कॉप का maintenance कैसे करना है उसका repair कैसे करना है तो इस सारी चीज़ आपको सिखने को मिलती है मतलब OT के अंदर जितने equipment है चाहिए anesthesia machine से लेकर के हर एक चीज़ का वहाँ आपको सिखने को मिलेगा तेना ता आपका OT Care operation theater का क्या है इसमें आपको साटिलाइजेशन डिस इंफेक्शन नसा मतलब नीडिलेस्टिक इंजिवरी BMW Biomedical West Management ICP infection control process इस सारी चीज़े आपको सिखने को मिलेगा OT Care के अंदर दिन उसके बाद आता पोजिशनिंग yorsun knowledge жизни के बौड़े में ऊंदर में 15 के अंदर आपको सिखने को मिलेगा क्या होते हैं क्रिटीकल कार में क्या का क्र ना पड़ता है इस में आपको DRESSING Banding हर एक चीز के बारे में सीखने को मिलेगा हो सकता है आपको ये सारी चीज़े पहले ही सिखा दिजा मतलब जब आपका स्टार्ट होता है उसी टेम आपको BMW NSI सटिलाइजेशन डिसिंफेक्शन एक्यूपमेंट्स के कुछ नाम उसके बाद बेसिक स्किल्स तो यह सारी चीजह हो सकता आपको पहले ही सिखा दे जाए आई टी आपका यहां पर भी इंपोर्टेंट है और आई टी जब श्यक्याँ, जिसमेंगा जिसमें जनेरल से ट of instruments किस सर्जेडी के लिए कौनसेश से ट भ्व एंस्टुमेंट का उसका उसके बाद आपसे के बारे में मतलब जो घाओ अगर हम इसको simple सब्समें में समझते है तो घाओ का सर्जड्यक ऐसे करना है नहीं करना इनीक digital area जैसे हमारा penis हो गया उसके बाद आंकि दो नजसे हमारे एनल काणाल का क्या से करना है तो इस आरे आपको सीखने को मिलेंगे यह मतलब इनके प्रोसेस जो होते हैं और क्या क्या इंस्टुमेंट इसमें लगते हैं वो सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेगा तो आइधिंक आप वॉल्यूम 3 देखके एक वार में रिवाइस करने की कोसिस करता हूं पूरे वॉल्यूम तो अगर हम सुरू से बात करते हैं अटी के अंदर पर आता है इतने वॉल्यूम होते हैं एक दो तीन चार मॉडूल फाच मॉडूल साथ मॉडूल फर्ट मॉडूल के अंदर आपको जेनरल चीज़े पढ़नी को मिलती है फंक्शन हो गया उसका क्यासे को हेल्दी रखना पढ़ना परता है पर आपका हो सकते है साथ चीज़ आपको पहले ही पढ़ा दिए देन मॉडूल फोर के अंदर आपको पढ़ना परता जिसमें बेसिक टार्म कार्डियोवस्किलर सिस्टम से जो सब्ढ़ रखें मतलब आपने तेन्त और तो लेवल में पढ़ा होगा बस सब्सक्राइब को थोड़ा हाई करके बताए जागा यहां पर अच्छे से अगर पीसी भी से कर रखा है मतलब फिजिक्स केमेस्ट्री बायोस है प्लस टूर तो आपको और भी ज्यादा हेल्प मिलने वाला इसके अंदर देने हमारा फर्स्ट बॉल्यूम इसमें आपके फाइब मॉडूल होते हैं तो फाइब से अगरम इसमें पैथोलोजी के बारे में आपको सीखना है मॉडूल 6 में आपको जेनरल फार्माचीज के बारे में 7 में आपको जेनरल सर्जरी के बारे में ओवर्यू बेसिक टार्म फंडामेंटल्स क्या क्या होते है सैट्रों के एट के बारे में इसको इनस्थिय के फंडामेंटल क्या क्या है एंस्थिया क्या है प्ले karaoke-हास थी in udah और पाडली स्वारे में इसके महतना तर wizardlagu सिर्वार 10 ना त्याज तक दिन C दिन उसके बाद और परेटिव आता है इसमें आपको परेशन से पहले और परेशन के समय में प्रेशन के बाद केर कैसे करना है इसके बाद आता आपका कर दिक्तां ये चो पूरा आटी गृषिसमें डिसनफेक्शन सर्टिलाइजेशन का से करना हरी चीज नैसा है लिग्व Olas की फोजिशन के बारे में मेंनली जे पॉजिशन जो होते हैं इसके स्किल्स के बारे जिसमें ड्रेश ेल canoe बेंडिंग आणि सघ्टों कौन सट्ट्राइब प्रोसेस जिसमें आपको जर्ण कॉन कॉन से से इस्ट्रुमेंट को यूज होते हैं जिसमें आपको जब अगर किसी व्यत्ति को आपसेस हो गया मतलब इसके लिए उन्मार्ण के इस्टुमेंट तो कॉन सा से यूज होगा जनाइटल एरिया का हो रहा है तो यह सारी चीज आपको सिखने को मिले रहे हैं यह था पूरा का पूरा स्लेवर्स यह आपको अठारा दो साल के अंदर क्लियर करना हो और इतना कवर हो भी आती है अधर आपने प्लस टू पीसी भी से किया है तो कि मतथ मिले का जैने अब हम नेक्ट वीडियो में जातेंगे स्टार्ट करें से वहाल वेसिक चीजह से चलेंगे जैसे अनाटमी के बारे बहुत जरूरी है और मैंने कर भी रहा हूं तो आप भी उमीद करता हूं आप भी करेंगे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए हमेशा वीडियो को देखा कीजिए आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा जो चीज़े आपको इंसेट्यूट में नहीं मिल पाती कई वार सीखने को समझने को वो चीज़े आप यहां पर समझ सकते हैं तो ओके फ्रेंड्स बाइबाइब टेक क्यार मिलते हैं आप से अगले वीडियो में कब आप